नमस्ते, Agnipath Scheme पर ये वीडियो का चौथा और अंतिम भाग है। दोस्तों, कल मैंने आप लोगों को एक एक्सेल शीट दिखाया था और उस शीट में अगर आपको याद होगा मैंने ये हिसाब लिया था कि हर वर्ष पचास हज़ार नए हम अग्निवीरों को रिक्रूट करेंगे। लेकिन मान लीजिए अगर ये जो संख्या है पचास हज़ार की, ये धीरे-धीरे बढ़ते-बढ़ते एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख तक पहुंच जाए और हर वर्ष हम पचास हज़ार अग्निवीरों के बदले अगर हम दो लाख अग्निवीरों को या डेढ़ लाख अग्निवीरों को लेंगे तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो उसको समझाने के लिए ये वाला वीडियो मैं बना रहा हूँ। इंडियन आर्मी के जो वाइस चीफ है उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था टाइम्स ऑफ इंडिया को। उस इंटरव्यू में उन्होंने दो मुख्य बातें करी। एक, उन्होंने कहा कि 2032 तक आर्मी में जितने भी जवान होंगे उनमें से 50% अग्निवीर होंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि अग्निवीरों को हर वर्ष बढ़ती संख्या में लिया जाएगा। मैं उनके स्टेटमेंट को एक बार यहाँ पर पढ़ देता हूँ और फिर आपको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ। उन्होंने कहा, We are going to progressively scale up annual recruitment under the scheme. From 40,000 recruits this year, it will go up to 1.2 lakh by the 7th year or 8th year and then 1.6 lakh by the 10th or 11th year. तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि पहले वर्ष में वो चालीस हज़ार रिक्रूट्स के साथ शुरू करेंगे और बढ़ते बढ़ते हर वर्ष वो इसको बढ़ाते जाएंगे और सातवें या आठवें वर्ष तक एक लाख बीस हज़ार अग्निवीरों को लिया जाएगा हर वर्ष और दसवें और ग्यारहवें वर्ष तक ये संख्या बढ़कर एक लाख साठ हज़ार की हो जाएगी। मैंने हिसाब लगाना शुरू किया कि ये कैसे किया जा सकता है। इसी इंटरव्यू में उन्होंने ये भी कहा कि जो पहले वर्ष में हम छियालीस हज़ार अग्निवीरों को लेंगे, फोर्टी सिक्स थाउजेंड, उनमें से चालीस हज़ार आर्मी के लिए होंगे और तीन हज़ार नेवी के लिए और बाकी तीन हज़ार एयरफोर्स के लिए होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैंने न्यू अग्निवीर का जो कॉलम है उसमें मैंने चालीस हज़ार का नंबर लिया है, जो कि पिछले वाले एग्जाम्पल में मैंने इसको पचास हज़ार लिया था क्योंकि वो तीनों ही फोर्सेस को कंबाइन करके मैंने वहाँ पे हिसाब लिया था। यहाँ पर मैं सिर्फ आर्मी की ही बात कर रहा हूँ, माने सिर्फ थल सेना की ही मैं बात कर रहा हूँ। और बिल्कुल इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले एग्जाम्पल में मैंने सत्तर हज़ार का आंकड़ा लिया था रेगुलर रिटायरीज का, क्योंकि वो तीनों ही सर्विसेज को कंबाइन करके मैंने लिया था। और मैंने आपको बताया था कि केवल आर्मी की अगर हम बात करें तो साठ हज़ार सैनिक हमारे रिटायर होते हैं हर वर्ष। तो यहाँ पर मैंने वही आंकड़ा लिया है सिक्सटी थाउजेंड का। और यहाँ पर जो आखिरी चेंज है यहाँ पर अभी के लिए वो है जो पिछले एग्जाम्पल में मैंने तेरह लाख चालीस हज़ार का आंकड़ा लिया था पीबीओआर के लिए, यहाँ पर वो आंकड़ा है ग्यारह लाख चालीस हज़ार का, क्योंकि ये सिर्फ आर्मी का है और वो जो संख्या थी तेरह लाख चालीस हज़ार की वो तीनों ही फोर्सेस को मिला करके थी। तो जैसे आर्मी के चीफ ने कहा कि पहले वर्ष चालीस हज़ार अग्निवीरों को लिया जाएगा और हर वर्ष उसे प्रोग्रेसिवली बढ़ाया जाएगा, तो मैंने यहाँ पर वही करने की कोशिश करी है और हर साल ग्यारह हज़ार पाँच सौ अग्निवीर अधिक हम लेंगे। ये मैंने हिसाब लगाया क्योंकि उन्होंने बोला कि सातवें या आठवें वर्ष तक ये एक लाख बीस हज़ार के आसपास पहुंच जाएगा, तो उस आधार पर मैंने साढ़े ग्यारह हज़ार का आंकड़ा चुना है। तो दूसरे साल में इक्यावन हज़ार पाँच सौ माने fifty one thousand five hundred Agniveer होंगे। तीसरे साल में सिक्सटी थ्री थाउजेंड, दोबारा साढ़े ग्यारह हज़ार अधिक आ गए। फिर चौथे साल में seventy four thousand five hundred और इसी तरह मैंने लिया है बारहवें साल तक। हर वर्ष मैं यहाँ पर ग्यारह हज़ार पाँच सौ अग्निवीरों को अधिक गिन रहा हूँ। यहाँ पर एक और मैंने नया कॉलम जोड़ दिया है ताकि आपको समझने में आसानी हो सके। ये जो सी कॉलम है 25% अग्निवीर टर्न्ड रेगुलर, इसका मतलब ये है कि चार साल के बाद जिन 25% अग्निवीरों को हम सेना में दोबारा नौकरी देंगे ये उनकी संख्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले चार वर्षों में ये 25% का जो आंकड़ा है वो ज़ीरो है, क्योंकि ये पाँचवें वर्ष से लागू होगा। पहले चार वर्षों में ये लागू नहीं होगा। और बिल्कुल इसी तरह जो अगला कॉलम है उसमें भी पहले चार वर्षों के लिए किसी को निकाला नहीं जाएगा। तो यहाँ पर जो मैंने कैलकुलेशंस करी है ये बिल्कुल जो पिछले वाले एग्जाम्पल में मैंने आपको दिखाया एकदम वही कैलकुलेशंस है, सिवाय हर साल यहाँ पे अग्निवीरों को मैंने पिछले एग्जाम्पल में पचास हज़ार लिया था, यहाँ पर हर साल अग्निवीर बारहवें साल तक बढ़ रहे हैं, ग्यारह हज़ार पाँच सौ अग्निवीर हर साल बढ़ रहे हैं। तो पहले वर्ष में चालीस हज़ार अग्निवीरों को हम लेंगे और 25% यहाँ पर ज़ीरो होगा पहले वर्ष और 75% भी ज़ीरो ही होगा, क्योंकि ये सब चार वर्षों के बाद लागू होने वाली है। जो रेगुलर रिटायरीज हैं वो साठ हज़ार होंगी और टोटल रिटायरमेंट्स होंगे वो होगा साठ हज़ार प्लस ज़ीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा दोबारा साठ हज़ार। और जो अगला कॉलम है इनटेक माइनस रिटायरीज, तो इस वर्ष हमने लिया चालीस हज़ार नए अग्निवीरों को, लेकिन जो आर्मी से रिटायर हो रहे हैं वो है साठ हज़ार। तो पहले वर्ष में बीस हज़ार सैनिकों की कमी आएगी और हमारी जो कुल सैनिकों की संख्या है ग्यारह लाख चालीस हज़ार से घटकर ग्यारह लाख बीस हज़ार हो जाएगी। तो बिल्कुल इसी तरह जैसा मैंने आपसे कहा, हर वर्ष ग्यारह हज़ार पाँच सौ अग्निवीर अधिक जुड़ते जाएँगे। तो अब हम देखते हैं पाँचवें साल में क्या होगा। पाँचवें साल में छियासी हज़ार अग्निवीरों को लिया जाएगा और जो पिछले चार साल पहले, माने जो पहले वर्ष में हमने यहाँ पर चालीस हज़ार अग्निवीरों को लिया था, उसमें से हम सिर्फ दस हज़ार को यहाँ पर नौकरी पर रखने वाले और तीस हज़ार जो सेवेंटी फाइव परसेंट होता है चालीस हज़ार का, उनको हम वापस भेज देंगे। तो ये जो दस हज़ार का आंकड़ा है, ये आ रहा है चार साल पहले से, वो यहाँ से आ रहा है। चालीस हज़ार का ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है दस हज़ार जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, और चालीस हज़ार का सेवेंटी फाइव परसेंट होता है तीस हज़ार जो आप इस कॉलम में देख रहे हो। और रेगुलर रिटायरीज हर साल की तरह यहाँ पर साठ हज़ार है, लेकिन टोटल नंबर ऑफ रिटायरीज साठ हज़ार रेगुलर और तीस हज़ार अग्निवीर, तो कुल मिलाकर यहाँ पर हो जाते हैं नब्बे हज़ार। तो पाँचवें साल में चार हज़ार सैनिकों की हमको कमी आएगी और कुल सैनिकों की संख्या ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार हो जाएगी। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अब हम देखते हैं कि बारहवें साल में क्या होगा। तो जैसे आर्मी के वाइस चीफ ने कहा है कि बारहवें साल तक पहुँचते पहुँचते एक लाख साठ हज़ार के आसपास अग्निवीरों को हम लेंगे हर वर्ष। तो यहाँ पर वही आंकड़ा आपको देखने मिल रहा है, एक लाख छियासी हज़ार पाँच सौ, one lakh sixty six thousand five hundred. तो इतने नए अग्निवीरों को हमने लिया बारहवें साल में, और जो पच्चीस प्रतिशत अग्निवीर क्वालिफाई हो रहे हैं चार साल पहले से, वो है तीस हज़ार एक सौ पच्चीस। ये आंकड़ा आ रहा है यहाँ से एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ। इनमें से हम 25% को यहाँ पर लेंगे और 75% को हम वापस भेज देंगे। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो नंबर ऑफ रिटायरीज है वो साठ हज़ार है, लेकिन टोटल नंबर ऑफ रिटायरीज वो होंगे साठ हज़ार प्लस नब्बे हज़ार, वो होगा लगभग डेढ़ लाख के आसपास। और ये रहा इनटेक माइनस रिटायरीज। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इनटेक हुआ है उस साल के लिए एक लाख छियासी हज़ार, लेकिन जो रिटायर हुआ है उस साल वो है डेढ़ लाख के आसपास, मतलब सोलह हज़ार सोल्जर अतिरिक्त हमको मिल रहे हैं इस वर्ष में, बारहवें वर्ष में। तो हमारी आर्मी की संख्या रहेगी लगभग बारह लाख, ग्यारह लाख अस्सी हज़ार के आसपास। इन ग्यारह लाख अस्सी हज़ार के आसपास जो हमारे सैनिक हैं, उसमें से जो पुराने सोल्जर्स होंगे, जो अग्निवीर स्कीम से नहीं आए थे और अग्निवीर लागू होने से पहले ही वो काम कर रहे हैं, तो उनकी संख्या होगी चार लाख बीस हज़ार।
और यहाँ पर जो अग्निवीर चार साल से कम जिनकी एक्सपीरियंस होगी, जिनका अनुभव चार साल से कम होगा, वो होंगे लगभग छः लाख के आसपास। और यहाँ पर जो चार साल से अधिक जिनका अनुभव होगा अग्निवीर, लेकिन उनको हम अग्निवीर नहीं कहेंगे क्योंकि चौथे साल के बाद उनको सिपाही या जो भी उनका रैंक है उस हिसाब से उनको बुलाया जाएगा, वो रेगुलर हो जाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो रेगुलर सोल्जर्स हैं वो होंगे एक लाख साठ हज़ार प्लस चार लाख बीस हज़ार, तो ये होगा लगभग पाँच लाख अस्सी हज़ार। और जो चार साल से कम अनुभव जिनका है वो है पाँच लाख सत्तानवे हज़ार। तो जो आर्मी के वाइस चीफ ने कहा है कि बारहवें साल तक जो चार साल से कम एक्सपीरियंस वाले हैं और जो चार साल से अधिक एक्सपीरियंस वाले हैं वो फिफ्टी फिफ्टी होंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग ये इक्वल ही हो गया कि यहाँ पर हमको five lakhs ninety seven thousand मिल रहा है और यहाँ पर हमको four lakhs twenty thousand plus one lakh sixty thousand, तो फाइव लैक्स एटी थाउजेंड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फाइव लाख एटी थाउजेंड वो हैं जिनके पास ज़्यादा अनुभव है और five lakhs ninety seven thousand वो सोल्जर्स हैं जिनके पास अनुभव चार साल से भी कम है। मेरा उद्देश्य सिर्फ आपको ये दिखाना है कि ये जो अग्निपथ की स्कीम है इसके अंदर अगर हम हमारे सैनिकों की संख्या को एक लेवल पर उसको बरकरार रखते हैं, मेंटेन करके रखते हैं, तो उसके लिए हमें क्या-क्या करना पड़ेगा। तो जैसे आप इस शीट में देख सकते हो कि लगभग 11-12 लाख के आसपास इन सारे वर्षों का जो एनुअल फिगर है हम देख सकते हैं कि हमारी कुल संख्या जो है सैनिकों की वो इन सारे वर्षों में लगभग 11 या 12 लाख के आसपास वो मेंटेन्ड है। तो हो सकता है यहाँ पर कुछ लोग ये कहें कि जो पहला एग्जाम्पल मैंने दिया था उसमें सेना की जो संख्या है वो हर वर्ष लगातार कम होते ही जा रही थी, लेकिन इस वाले एग्जाम्पल में जैसे हमारे आर्मी के वाइस चीफ कह रहे हैं उस एग्जाम्पल में आर्मी की संख्या कम नहीं हो रही है। तो वो जो पहला वाला एग्जाम्पल था वो गलत था, वो ऐसा नहीं दिखाना चाहिए था। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि मैंने वो क्यों दिखाया। वो मैंने इसीलिए दिखाया क्योंकि अगर हम हर वर्ष पचास हज़ार अग्निवीरों को ही लेंगे तो आर्मी की संख्या तो कम होती जाएगी होती जाएगी। लेकिन यहाँ पर अगर हम जो आर्मी के वाइस चीफ ने कहा है अगर उसको हम कैलकुलेट करते हैं तो हमको ये हिसाब देखने को मिल रहा है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी आर्मी की संख्या 11 या 12 लाख के आसपास हर वर्ष लगातार मेंटेन रहे तो आप देख सकते हैं कि हर वर्ष हमको हमारे जो अग्निवीर हैं जिनको हम रिक्रूट कर रहे हैं, उनको लगातार बढ़ाते ही रहना पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हैं, एक लाख नौ हज़ार सातवें वर्ष में, फिर एक लाख बीस हज़ार, फिर एक लाख बत्तीस हज़ार, फिर एक लाख चालीस हज़ार, फिर एक लाख पचपन हज़ार, एक लाख छियासठ हज़ार। तो इस तरीके से हमको ये बढ़ाते ही रहना पड़ेगा। और होगा क्या, हम यहाँ पर एक बार के लिए इनको ले भी लेंगे। मान लीजिए यहाँ पे बारहवीं साल में हम एक लाख छियासठ हज़ार अग्निवीरों को तो ले ही रहे हैं, लेकिन इन एक लाख छियासठ हज़ार में से हम कितनों को नौकरी पर रखने वाले हैं चार साल के बाद, तो वो संख्या है यहाँ पर इकतालीस हज़ार। तो अब इसका मतलब यह है कि 41,000 सोल्जर्स को पाने के लिए हम यहाँ पर one lakh sixty six thousand soldiers को ट्रेन कर रहे हैं और जो बाकी लगभग एक लाख पच्चीस हज़ार सोल्जर है उनको हम चार साल के बाद वापस भेजने वाले हैं। जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि इस स्कीम को लागू करने के पीछे सरकार ने एक तर्क ये दिया कि पेंशन का खर्चा जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और उसको कम करने के लिए हमें ये स्कीम लागू करना पड़ा। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चालीस हज़ार जवानों को या इकतालीस हज़ार जवानों को पाने के लिए हमें एक लाख छियासठ हज़ार जवानों को ट्रेन करना पड़ रहा है, जिसका मतलब ये जो हमने इन्वेस्टमेंट यहाँ पर किया है एक लाख पच्चीस हज़ार जवानों पर, वो पूरा का पूरा वेस्ट हो गया। न केवल वो वेस्ट हुआ है, बल्कि बल्कि हमको ये भी याद रखना चाहिए कि ये जो इकतालीस हज़ार जवान है इनको तो पेंशन मिलने वाली है, क्योंकि चार साल के बाद इनको दोबारा नौकरी पे लिया जाएगा और जब ये अपना पूरा टर्म कंप्लीट करेंगे तो इनको तो पेंशन मिलने ही वाली है। तो यहाँ पर बचत कहाँ पर हो रही है बताइए? जो इकतालीस हज़ार जवान है उनको तो पेंशन देना ही है और उसके साथ साथ हमने सवा लाख जो सैनिकों को हमने ट्रेन किया वो भी पैसा हमने एक तरीके से बर्बाद ही कर दिया। अगर इतने जवानों को लेना ही था, अगर इकतालीस हज़ार या चालीस हज़ार या पचास हज़ार जवानों को लेना ही था, तो क्यों नहीं हम पुराने ही रिक्रूटमेंट स्कीम को फॉलो करते, जिसमें हम केवल पचास हज़ार सैनिकों को लेते और उनको ट्रेन करते और उनको हम लंबे समय तक नौकरी देते, ना कि ये कि हम एक लाख छियासठ हज़ार सैनिकों को ले और उसमें से चालीस हज़ार या इकतालीस हज़ार को हम अपने पास ही रखें और फिर सवा लाख सैनिकों को हम नौकरी से निकाल दें। आज की जो प्रेजेंट सिनेरियो है उसमें लगभग अगर आप पिछले एक वर्ष को छोड़ दें तो लगभग हर साल हम पचास हज़ार जवानों को रिक्रूट किया करते थे।
जब हम उन पचास हज़ार सैनिकों को रिक्रूट किया करते थे, तब हम केवल पचास हज़ार सैनिकों को ही लिया करते थे और उनको ट्रेन भी किया करते थे और उनको फिर आर्मी में लंबी नौकरी मिल भी जाती थी। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि उन्हीं पचास हज़ार या उन चालीस हज़ार सैनिकों को पाने के लिए हमको और सवा लाख सैनिक, एक लाख पच्चीस हज़ार सैनिकों को अतिरिक्त ट्रेन करना पड़ रहा है और वो पैसा हमारा पूरा का पूरा वेस्ट हो रहा है। तो अब आप मुझको ये बताइए कि यहाँ पर सेविंग्स कहाँ पे हो रही है? तो ये एक Agnipath Scheme का एक बहुत ही बड़ा एक डिज़ाइन फ्लॉ मैं इसको मानता हूँ कि ये 25 परसेंट करने की ज़रूरत ही क्या थी। अगर ये चालीस हज़ार जवानों को लेना चाहते हैं तो हर वर्ष चालीस हज़ार को ले ले पुराने स्कीम में। अगर वो अग्निपथ लाना चाहते हैं और सिर्फ 25 प्रतिशत जवानों को ही रखना चाहते हैं तो जो पहला एग्जाम्पल मैंने दिया उस एग्जाम्पल में कम से कम ये प्रॉब्लम नहीं है कि भाई इतना ज़्यादा पैसा वेस्ट हो रहा है। लेकिन उसमें एक और प्रॉब्लम है, जो जवानों की कुल संख्या है वो हर साल लगातार कम होते जा रही है। यहाँ पर वो प्रॉब्लम कम है, कम से कम बारहवें वर्ष तक तो वो कम है। यहाँ पर आप देख सकते हो बारहवें वर्ष में 11 लाख या 12 लाख के करीब हमारे पास सैनिक है। लेकिन यहाँ पर आप एक दूसरी बात पर भी ध्यान दीजिए कि जैसे ही हम अग्निवीरों की संख्या को कम कर देते हैं, उसके ठीक अगले वर्ष से आप देखिए कितना बड़ा फर्क पड़ रहा है। हर साल एक लाख से ज़्यादा सैनिकों की कमी आ रही है अगर हम इस रिक्रूटमेंट को कम कर दे तो। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर तेरहवें साल में लगभग एक लाख बीस हज़ार, चौदहवें साल में लगभग एक लाख तीस हज़ार, पंद्रहवें साल में लगभग एक लाख पैंतीस हज़ार और सोलहवें साल में लगभग एक लाख पैंतालीस हज़ार, one lakh forty five thousand approximately. इतने सैनिकों की कमी हमको आएगी हर साल अगर हम इस रिक्रूटमेंट के नंबर्स को गिरा देते हैं। अगर हम ये जो one lakh sixty six thousand है इसको अगर हम दोबारा चालीस हज़ार पर लेकर आ जाते हैं तो आप इमीडिएटली देख सकते हो कि हर साल जो हमारी सैनिकों की संख्या है वो कैसे गिरती जा रही है। दस लाख, नौ लाख, आठ लाख, साढ़े छः लाख, छः लाख। तो इस Agnipath Scheme के अंतर्गत अगर हमारी आर्मी को उसी पुरानी स्ट्रेंथ पर मेंटेन करना है तो उसका खर्चा बहुत ही ज़्यादा होने वाला है। आप बचत की तो बात भूल ही जाना, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इस स्कीम को वो इस तरीके से लागू करेंगे तो आज के जो खर्चे हैं हमारी आर्मी के वो और भी बढ़ जाएँगे, क्योंकि आपको इन चालीस हज़ार लोगों का तो पेंशन देना ही है, उसके साथ ही साथ इन सवा लाख लोगों का ट्रेनिंग और उनके चार साल की जो पूरी की पूरी एक्सपेंस है वो भी आपको देखनी होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना ऊटपटांग सा ये स्कीम है कि अगर आप नंबर ऑफ सोल्जर्स को 40 या पचास हज़ार के आसपास रखोगे तो आर्मी की संख्या कम हो जाएगी, और अगर आप नंबर ऑफ सोल्जर्स जो अग्निवीर हैं हर वर्ष उनकी संख्या आप अगर बढ़ा दोगे तो फिर बचत तो होने ही नहीं वाली।
तो इस स्कीम को लाने का मतलब ही क्या हुआ? जहाँ तक मेरी व्यक्तिगत राय की बात है, इस पूरे स्कीम में अगर इस स्कीम को इस तरीके से लागू किया जाता है जैसे हमारे आर्मी के वाइस चीफ कह रहे हैं, तो इसका एक ही मकसद हो सकता है और वो है इस कॉलम में जो डी कॉलम में 75 परसेंट अग्निवीर मैं आपको दिखा रहा हूँ, इन्हीं लोगों के लिए ये स्कीम चलाई जाएगी। अगर इस स्कीम को ऐसा चलाया जाएगा तो फिर इन्हीं लोगों के लिए चलाया जाएगा। तो सरकार ये चाहती है कि ये जो डी कॉलम में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि लगभग हर वर्ष एक लाख के आसपास हमारे अग्निवीर निकल रहे हैं आर्मी से, सरकार चाहती है कि वो निकलते रहें। सरकार चाहती है कि हर वर्ष लाख या सवा लाख सोल्जर्स जो हैं वो ट्रेन होकर के बाहर निकले। तो इसके पीछे उनकी मंशा क्या है? क्या वो चाहते हैं कि ये सब जाकर के प्राइवेट मिलिट्री कॉन्ट्रैक्टर्स को ज्वाइन कर ले? क्या वो ये चाहते हैं कि ये इस्लामिक जिहाद को ज्वाइन कर ले? या इसके पीछे और भी कोई प्लान है? ये सोचने का विषय है। तो इस शीट को दिखाने के पीछे मेरा यही मकसद था कि ये जो आर्मी के चीफ बोल रहे हैं उसका कोई मतलब ही नहीं बनता। और अगर अग्निवीर स्कीम को वैसे लागू किया जाएगा जैसा मैंने पहले एग्जाम्पल में दिखाया तो आर्मी की संख्या तो लगातार कम होती जाएगी। तो दोनों ही एग्जाम्पल्स में आप यहाँ पे देख सकते हो बड़ी प्रॉब्लम्स है। एक प्रॉब्लम यह है कि सेना की संख्या कम होती जाएगी और दूसरी प्रॉब्लम यह है इस एग्जाम्पल में कि बचत तो होने ही नहीं वाली, तो फिर इस स्कीम को लाने का मतलब ही क्या बनता है। मैं आपको ये भी बता दूं कि इस स्कीम में जैसे हमारे आर्मी के वाइस चीफ ने कहा है, अगर हम आर्मी की संख्या को लगभग 11 या 12 लाख के आसपास मेंटेन रखना चाहते हैं तो हमको ये करना पड़ेगा कि ये जो साठ हज़ार सैनिक हर वर्ष रिटायर हो रहे हैं उसकी संख्या को हमें मैच करना पड़ेगा इस वाले कॉलम में, ताकि तब क्या होगा, जो नंबर ऑफ सोल्जर्स हमारे पास आ रहे हैं वो साठ हज़ार होगी और हर वर्ष जो नंबर ऑफ सोल्जर्स बाहर जा रहे हैं वो भी साठ हज़ार होगा। तो नेट इफेक्ट ज़ीरो होगा और हमारे पास जो ये वाला कॉलम है यहाँ पर लगभग 11 या 12 लाख के आसपास ये फिगर मेंटेन रहेगी। लेकिन आप समझिए कि अगर हम यहाँ पर साठ हज़ार चाहते हैं, माने इस कॉलम में अगर हम साठ हज़ार चाहते हैं तो इस कॉलम में हमको दो लाख चालीस हज़ार चाहिए, क्योंकि हमको चार गुना चाहिए, क्योंकि हम तो लेने वाले हैं सिर्फ पच्चीस परसेंट, तो, तो यहाँ पर हमको चार गुना बनाना पड़ेगा। तो ये जो यहाँ पर एक लाख छियासठ हज़ार है इसको बढ़ाकर दो लाख चालीस हज़ार करना पड़ेगा, तो खर्चा और भी बढ़ जाएगा। कैसा उटपटांग स्कीम। <laughs> मतलब जितना ज़्यादा मैं इस स्कीम को समझने की कोशिश कर रहा हूँ उतना ही ज़्यादा मुझको ये साफ साफ दिख रहा है कि ये एकदम बकवास स्कीम है।
कि जिसने भी इस स्कीम को बनाया है उसका उद्देश्य ही कुछ और है, या फिर इस स्कीम को बनाने के पीछे उन्होंने ठीक तरीके से प्लानिंग करी ही नहीं है। मतलब कुछ भी बकवास इधर का उधर का जोड़ के उन्होंने कर दिया और ऐसा बकवास स्कीम वो लेकर के आए हैं। वैसे मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन की बात करूँ तो मेरा यह मानना है इसके पीछे कोई ना कोई प्लानिंग ज़रूर होगा, क्योंकि इतने सारे लोग जो सरकार में हैं, आर्मी में हैं, मिलिट्री में, जो सारे ब्रांचेस में हैं, सब के सब एक साथ तो बेवकूफ़ नहीं हो सकते। तो ये प्लान्ड है और सरकार चाहती है कि ये जो मैंने आपको दिखाया डी कॉलम में इतने सारे सैनिक हर वर्ष ट्रेन होकर के आर्मी से निकले, ये सरकार का प्लान है, इसीलिए वो ऐसा कर रही है। तो ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्यों वो चाहते हैं कि इतने सारे लोग बाहर निकले हर साल आर्मी से? तो इसका तो जैसा मैंने कहा हम सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन अगर इसका आपको पक्का जवाब चाहिए तो वो जवाब तो केवल सरकार ही दे सकती है। तो मैं अंत में आपसे दोबारा यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्रधानमंत्री जी को और रक्षा मंत्री जी को दोनों को ट्वीट करिए और उनसे कहिए कि इस स्कीम को वापस ले लिया जाए और हैशटैग आप इस्तेमाल कीजिएगा, हैशटैग स्क्रैप अग्निपथ। नमस्ते।